नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता। स्वागत है आपका SPN9news में। उत्तर प्रदेश का बजट सत्र चल रहा है। सदन में लगातार देखा जाए तो पल्लवी पटेल, अखिलेश यादव, चाचा शिवपाल और raja bhaiya समेत तमाम नेता जो है अपनी बातों को रख रहे हैं और योगी सरकार को घेरते हुए नजर आ रहे हैं। raja bhaiya आपको पता है कुंडा से विधायक हैं, निर्दलीय विधायक हैं, उनको बाहुबली भी कहा जाता है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि raja bhaiya कहीं ना कहीं अखिलेश यादव का पर्दा के पीछे साथ देते हुए नजर आए हैं, क्योंकि मैनपुरी और खतौली और रामपुर के चुनाव के वक्त ये देखा गया था कि raja bhaiya ने कोई भी प्रत्याशी अपना नहीं उतारा था। लेकिन आपको ये बता दें कि उत्तर प्रदेश में जब सदन चल रहा था, बजट सत्र चल रहा था, तो raja bhaiya ने क्या कुछ कहा। रघुराज प्रताप सिंह ने अभिभाषण पर चर्चा के दौरान जनप्रतिनिधियों पर आंदोलन तथा धरना प्रदर्शन के दौरान दर्ज किए जा रहे मुकदमों पर रोक लगाने की मांग की। उन्होंने कहा कि कोई भी सरकार इतनी अच्छी नहीं होती जितनी सत्ता पक्ष बताता है और इतनी बुरी भी नहीं होती जितना विपक्ष बताता है। यानी कि यहाँ पर योगी आदित्यनाथ और अखिलेश यादव दोनों को साधने का प्रयास किया कि अखिलेश को भी बुरा ना लगे और योगी आदित्यनाथ को भी बुरा ना लगे। लेकिन यहाँ पर सहजता से अपनी बात को रखा और कहीं ना कहीं तमाम बातों को लेकर raja bhaiya ने काम किया। शुक्रवार को जनसत्ता दल के रघुराज प्रताप सिंह raja bhaiya ने प्रदेश में सड़क, बिजली, पानी की मूल समस्याओं पर कुछ सुझाव दिए। उन्होंने खासतौर पर गांव की सड़कों की हालत पर सरकार से अनुरोध किया उनकी हालत में सुधार हो। raja bhaiya ने सरकार से पूछा कि आखिर कब तक गाँव को सड़कों, अ, अ, गांव की सड़कों को गड्ढा मुक्त आप कर देंगे और कब तक आप गांव में पानी पहुंचा देंगे। ये तमाम बात उन्होंने कही। सड़क, बिजली, पानी ऐसी चीज़ें हैं जो सबके जीवन से जुड़ी हुई होती हैं, ऐसा raja bhaiya ने कहा। भारत गाँव का देश है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम एक्सप्रेस वे के चक्कर में गांव की सड़कों को भूल गए हैं। गांव की सड़कें अभी भी गड्ढा मुक्त नहीं हुई हैं। गांव की सड़कें ऐसी हालत में क्यों हैं, इसकी वजह बताते हुए रघुराज प्रताप सिंह उर्फ raja bhaiya ने कहा कि गांव की सड़कों की क्षमता नौ टन से ज़्यादा नहीं होती है, लेकिन वहां आज बावन टन ट्रक दौड़ रहे हैं। ऐसे में सड़कें तो टूटेंगी ही, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं कि आखिर गांव की सड़कें कब तक ठीक हो जाएंगी। यानी कि सड़कों पर बा-, बात की, माफियाओं पर बात की, किसानों के मुद्दे को लेकर बात की। लेकिन दर्शकों क्या लगता है, क्या ये बात सही है कि आप एक्सप्रेस भी बना रहे हैं, आप हाईवे बना रहे हैं और इस चक्कर में आप गांव की सड़कों का और गांव के निर्माण को करना भूल गए? ये सबसे बड़ा सवाल है। लेकिन देखना ये होगा कि योगी आदित्यनाथ इस बयान को साफ तौर पर आमने सामने सुना है, र-, र-, रघु raja bhaiya की बात को भी सुना है, तो क्या योगी आदित्यनाथ अब गांव की ओर बढ़ेंगे? क्या नितिन गडकरी यहां पर गांव की सड़कों को ठीक करेंगे? ये देखना पड़ेगा। लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि क्या आज गांव, हमारा जो गांव हम कहाँ जाते हैं, गांव से हम जुड़े हुए होते हैं, वो गांव विकसित कब होंगे? क्या गांव में जो व्यवस्था है वो बहाल नहीं है? गांव को ठीक करने का प्रयास आखिर करेगा कौन? आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए SPN9news।